जियो का कोई पहला ऐसा फोन नहीं है जो आपको Facebook, WhatsApp, YouTube के साथ देखने को मिला हो दोस्तों पहले भी इनके कई Models के अंदर ये सारी चीज़ आपको देखने को मिली थी तो आज हमारे पास जियो की तरब से हाली में लॉंच हुआ एक जियो का Features Phone है और हम आज इसकी बारे में आपको बताने वाले है तो दोस्तों वीडियो काफी अच्छी होने वाली है और डिवाइस के बारे में सारी चीज़े आपको प्रूपर बताने वाले हैं देखने वाले क्या इसे Features है जो जियो ने अपने इस Features Phone के अंदर एड़ किये है तो दोस्तों आप वीडियो पर बने रहे हैं चलते हैं वीडियो पर तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमें Amazon की तरब से जो Box मिला है वो कुछ इस तरीके का है और इसके अंदर हमारा Phone है तो हम फटा फट इस Box को Open कर लेते हैं और देखते हैं किस तरीके का जो हमारे Phone का Box है वो हमें देखने का मिलता है और हमारा Phone कि इस तरीके का हम मैं देखने को मिलेगा तो मैं इसको यहां से कट कर लेता हूं तो दोस्तों यह हमारा बिल है जो कि आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा और यहां पर आप देख सकते हूं 2599 रुपे का आपको ये फॉन देखने को मिलता है दोस्तो ये हमारा फॉन हमें देखने को मिलता है जियो फॉन प्राइमा के नाम से दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा फॉन है वो हमें कुछ इस तरीके का यहाँ पर देखने को मिलता है तो तो इस तरीक WordPress का बखूसी वोण हमें दिखने को मिलता है यहां पर मैं आपको बता जेता हूं Jio Phone Prima का जो बखूसे थोड़ा बड़ा यहांपर जियोने बाकि सारे फॉनों से बड़ा कर रखा था तो दोस्तो अब हम box को open कर लेते हैं और देखते हैं क्या-क्या हमें इसके अंदर देखने को मिलता है तो दोस्तो मैं इसके उपर लगे हुए refer को cut कर लेता हूँ और इसको हटाने के बाद हम box को open करते हैं मैं box को open कर लेता हूं फोन को निकालने के बाद दिखाते हैं आपको किस तरीके का जो phone है वो आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तो सबसे पहले box के अंदर user's manual है वो हमें यहां पर देखने को मिल जाती है और दोस्तो यह हमारा phone है जो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है इसको देखेंगे थोड़ा बाद में तो दोस्तो user's manual कैई सारे इस जियो के phone के अंदर दे रखे हैं जियो ने यहां पर तो आप इसको और open कर लेते हैं देखते हैं और हमें क्या देखने को मिलता है इसके अंदर जो battery है वो हमें 1800 mh की battery देखने को मिल जाती है यह sleetal gel का जो pouch है वो जियो के हर एक phone के अंदर आपको देखने को मिल जाती है और दोस्तो ये हमारा जो चारजर है वो हमें इसके अंदर देखने को मिलता है ये सारी चीजे हैं जो आपको इस बॉक्स के अंदर देखने को मिलते हैं तो दोस्तो इन सारी चीजों को एक साइड हटाते हैं दोस्तो बैक में आप देखते हो तो कुछ यूनिक सा काम जियो ने इसके उपर किया है इस पिकर गिलिल को राउंड यहाँ पर कर दिया है और यही पर जियो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है यह camera है और यहाँ पर flash light आपको देखने को मिल जाती है यहाँ पर Prima की branding आपको यहाँ पर देखने को मिलती है तो दोस्तो फ्रंट से आप देखते हो तो आपको कुछ इस तरीके का phone है जो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा दोस्तो जो इसका yellow color था वो काफी अच्छा लग रहा था यहाँ पर आप देखते हो तो फ्रंट में आपको यह camera देखने को मिल जाता है जियो की branding देखने को मिल जाती है और जो keypad है वो आपको काफी अच्छी यहाँ पर देखने को मिल जाती है नेचे की तरप आपको charging jack देखने को मिल जाता है headphone jack आपको देखने को मिल जाता है तो दोस्तो मैंने इसको on कर लिया है तो दोस्तो यह काफी अच्छा जो sound है वो आपको जियो के इस phone के अंदर देखने को मिल जाता है यह phone जब भी आप इसको on करते हो तो यह आपको बताता है कि आपको कौन सी language में इसको चलाना है तो मैं इसको English में कर देता हूँ इसका जो process है उसको हम आगे करते हैं इसमें Wi-Fi का option आपको देखने को मिल जाता है और हम देख लेते हैं किस तरीकी की जो चीजे हैं वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है तो दोस्तो अब देख सकते हूँ इस तरीकी की जो phone की display है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है तो दोस्तो काफी सारे जो features हैं जो geo के पहले phone आया करते थे उन्हें की तरह आपको function इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं बड़ यहाँ पर display की बात कर लेते हैं तो display काफी अच्छी और एक phone काफी अच्छा आपको यहाँ पर Jio की तरफ से यह देखने को मिल जाता है क्या-क्या ऐसे functions हैं जो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो दोस्तो यह सारे functions हैं जो आपको अंदर यहाँ पर देखने को मिल जाता है Facebook, WhatsApp, YouTube का option आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है Jio Cinema का option आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और कई सारे ऐसे functions हैं जो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तो इस phone को लेकर एक और काफी अची चीज यहाँ पर Jio की तरफ से बोली जा रहा ही थी Jio के सारे जो एप हैं वो आपको इस phone के अंदर देखने को मिलेंगे तो दोस्तो इस तरीके का phone है इस तरीके की design के साथ आपको यह देखने को मिलता है इसके अंदर features भी कई सारे इन्होंने add किये लेकिन दोस्तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ जिस तरीके का price Jio ने इसका यहाँ पर रखा है 25-26 रुपे के बीच में आपको यह phone देखने को मिलता है जो की काफी जादा हो जाता है दोस्तो मैं आपको बता देता हूँ Jio का कोई पहला ऐसा phone नहीं है जो आपको Facebook, WhatsApp, YouTube के साथ देखने को मिला हो दोस्तो पहले भी इनके कही models के अंदर यह सारी चीज़े आपको देखने को मिली थी वहाँ पर कई ऐसी चीज़े थी जो इनसे छूट रही थी तो दोस्तो Jio ने अपने Jio Phone Prima के अंदर उन चीज़ों को एड़ किया है ऐसा Jio की तरब से बताया जा रहा है तो दोस्तो मुझे तो यह काफी अची डिवाइस लगी प्राइस के मामले में थोड़ा यहाँ पर इसका रैट इन्होंने ज़्यादा कर दिया है लगभग यह 17-1800 रुपे के बीच में होता तो दोस्तो काफी अच्छा होता तो दोस्तो यहाँ पर एक और काफी अच्छी चीज मैं आपको बता देता हूँ कि यह आने वाले टाइम के अंदर जब ओफलाइन मार्केट के अंदर आएगा तो वहाँ पर इसका प्राइस थोड़ा कम आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तो यहाँ पर अब मैं आपको बता देता हूँ जिस तरीके से एमेजोन से इसको बेचा जा रहा है तो दोस्तो जियो अपना जो प्रोफिट है वहाँ से ज़्यादा लेने के चकर में है तो इस वज़ए से एमेजोन के ओपर इसको रखा है दोस्तो अगर आपको ये phone purchase करना है तो आप थोड़ा wait करिए December के अंदर आपको दो colors के साथ ये properly available होगा किसी भी shop के उपर क्योंकि दो color आपको देखने को मिलेंगे Blue color और दूसरा yellow color दोस्तो yellow color में काफी सांदर phone आपको Geo phone Prima 4G आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तो इस तरीकी की चीज़ है जो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है तो दोस्तो I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना कॉमेंट करना सीयर करना चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं अगरी वीडियो में धन्यवाद